Hi guys, welcome back on YouTube channel. आज हम देखने वाले हैं 11th English का फर्स्ट स्टोरी being neighborly, इसका Brainstorming आंसर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आपको इसका PDF हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हो और डाउनलोड कर सकते हो। मैंने इस चैप्टर का जो समरी है हिंदी में वो अपलोड कर दिया है इस चैनल पर, आप जाकर देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो Brainstorming में देखो सबसे पहले क्वेश्चन क्या है, जो decision to make friend with the lonely boy next door proved to be a good one, elaborate. तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो जो थी उसने जो नेक्स्ट डोर में यानी कि जो नेबर था उनका, जो नेबर में एक व्यक्ति आया था जो कि लोनली था, उससे दोस्ती करने का फैसला अच्छा क्यों था, ये सब आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका आंसर आप ये देख सकते हो। Then उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, read the extract being neighbourly and complete the following statement. तो आपको ये लेसन पढ़ने के बाद ये स्टेटमेंट कंप्लीट करना है। सबसे पहला है to Joe the fine house seem like. तो इसके आंसर आप देख सकते हो रेड में, यहाँ पर रेड वन में आप आंसर देख सकते हो सबका। उसके बाद थर्ड है bring out the correct contrast between the two houses with the help of following point. तो देखो यहाँ पर हाउस ऑफ मार्च यानी कि जो जो का घर था और हाउस ऑफ लॉरेंस और जो उस लड़के का नेबर का घर था, उन दोनों घरों के बीच में क्या अंतर था ये आपको बताना है। तो हाउस ऑफ मार्च जो जो का घर था वो बहुत ही पुराना एक लकड़ी का घर था। उसके बाद यहाँ पर जो लॉरेंस का घर था वो एक बहुत ही बड़े महल जैसा था, पत्थर का घर था। तो बाकी के डिफरेंस आप देख सकते हो। उसके बाद ए टू में कुछ ट्रेट दिया गया है और यहाँ पर कुछ कैरेक्टर्स हैं जैसे कि जो, लॉरी और ग्रैंडपा। इनमें से कौन सा कैरेक्टर इनके लिए फिट आता है ये आपको लिखना है इसमें से ढूंढ के। तो जो का आप देख सकते हो कौन सा कैरेक्टर है, बोल्ड है, फ्रेंडली है, एम्पैथेटिक है, प्लेफुल है, हैप्पी, फ्रैंक एंड एडवेंचरस है। वहीं लॉरी का शाय है, विथड्रॉ है, लोनली, डल एंड जेंटलमैनली है। Grandpa gruff, gentlemanly, perceptive, mature and sharp है। उसके बाद ए थ्री है, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है write down in your own words the way Laurie confirm the name of March sister. तो जो लॉरी था नेबर में आया हुआ लोनली सा लड़का, उसने कैसे कंफर्म किया जो की बहनों का नाम। तो लॉरी ने जो से क्या पूछा कि बेथ क्या वही लड़की है जिसके गाल रोज़ की तरह हैं, रेड हैं और वो हमेशा घर पे अकेले रहती है। तो ऐसे उसने कंफर्म किया पूछ के। उसके बाद आगे एमी के बारे में ऐसे पूछा कि क्या एमी वही लड़की है जिसके हेयर कर्ली हैं, घुंघराले हैं। तो ऐसे उसने जो से पूछ के कंफर्म किया उनकी बहनों का नाम।
उसके बाद ए थ्री में सेकंड है give a brief account of interaction between grandpa and Joe. तो आपने अगर ये लेसन पढ़ा होगा या फिर यूट्यूब पर सुना भी होगा तो आपको पता होगा कि कैसे जो ग्रैंडपा है और जो उनके बीच में इंटरेक्शन होता है। जो लोरी के घर पे जाती है और एक एल्बम देखने लगती है, पुराना फ़ोटो देखने लगती है, तभी पीछे से ग्रैंडपा आ जाते हैं और दोनों के बीच में बातचीत होती है। उसके बाद ए फोर है, इसमें फर्स्ट है find proverbs, maxims and idioms related to friendship. तो यहाँ पर आपको फ्रेंडशिप इससे रिलेटेड कुछ मुहावरे, कुछ प्रोवर्ब लिखने हैं। जैसे कि आप देख सकते हो birds of a feather flock together. उसके बाद a friend in need is a friend indeed. उसके बाद a friend's eye is a good mirror. और लिख सकते हो a real friend is a one who walks in when the rest of world walks out. या फिर misfortune test the sincerity of friends. उसके बाद यहाँ पर आपको होम, लाइब्रेरी और गार्डन इससे रिलेटेड कुछ वर्ड लिखने हैं जो कि इस लेसन में आए हैं। उसके बाद ग्रामर का क्वेश्चन है चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच। ये आप देख सकते हो टोटल चार क्वेश्चन है इसमें इनडायरेक्ट स्पीच में, ए फर्स्ट, ए सेकंड और ए थर्ड, फोर्थ। उसके बाद एक अगला क्वेश्चन है narrate in hundred words an incident that illustrate the way of friend of yours made you feel happy and accepted at some point in your life. तो यहाँ पर आपको हंड्रेड वर्ड्स का कोई कहानी छोटा सा लिखना है आपके जीवन में अगर हुआ है तो, कि आपको ऐसा लगा कि सामने वाला जो मेरा दोस्त है उसे मेरी ज़रूरत है, ऐसा कब लगा आपको, तो एक कहानी यहाँ पर छोटी सी देख सकते हो। उसके बाद अगला क्वेश्चन है give reason for us being reluctant to make friends with some strangers but being comfortable with some even after meeting them for first time. तो आपको यहाँ पर लिखना है कि क्यों कभी-कभी हमें दोस्त बनाने में थोड़ा डर लगता है, थोड़ा हिचकिचाते हैं, लेकिन क्यों कभी हम किसी से पहली बार में ही अच्छी दोस्ती कर जाते हैं, ऐसा आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद अगला है are friends different from neighbours, are you friend with your neighbour, give example and write. तो यहाँ पर आपको बताना है कि क्या जो दोस्त है वो पड़ोसी से, एक नेबर से डिफरेंट है, क्या आप अपने पड़ोसी से, नेबर से दोस्त हो, उससे जान पहचान है आपकी, ये सब आपको यहाँ पर लिखना है। तो आप जैसे दिया है वैसे लिख सकते हो। उसके बाद अगला देखो यहाँ पर क्या है, make a note in your exercise book about how people amuse themselves in earlier time without TV, internet और सोशल मीडिया फॉर एंटरटेनमेंट। तो यहाँ पर आपको क्या बताना है कि जब पहले के टाइम टीवी नहीं था, इंटरनेट नहीं था, मोबाइल फ़ोन नहीं था, तो लोग खुद का एंटरटेनमेंट कैसे करते थे। तो ये सबको पता है कि जब टीवी मोबाइल नहीं था तो बच्चे बाहर जाकर मैदान में, ग्राउंड में क्रिकेट खेलते थे, अलग-अलग तरह के स्पोर्ट खेलते थे। जो घर के बड़े बुजुर्ग थे वो बाहर आकर सबसे बातें किया करते थे। यही सब आपको यहाँ पर लिखना है।
उसके बाद अगला है use your imagination and extend the story in about hundred to one fifty words. तो आपको यहाँ पर क्या बोला है, जो ये स्टोरी है being neighborly, इसको आप अपने हिसाब से थोड़ा बड़ा कर दो हंड्रेड और वन फिफ्टी वर्ड्स का। देखो लास्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि अगर आप सोशल हो, आपको नए लोगों से मिलना पसंद है, आप नए लोगों से अच्छे से बात कर लेते हो, तो आपकी जो स्किल है इसके रिलेटेड आप कौन सा एक करियर बना सकते हो, कौन सा प्रोफेशन चूज़ कर सकते हो अपने इस स्किल के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहला है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। तो इसमें आपका जो कम्युनिकेशन स्किल है, सोशल स्किल है, वो बहुत मायने करता है किसी कंपनी के लिए, किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। आपको पर्सन को, मैन को, पर्सन को जो भी लेबर है उसे रिक्रूट करना होता है, तो आपकी स्किल काम आती है। उसके बाद टीचिंग, तो अगर आप बहुत ही सोशल हो, आपको लोगों से मिलना अच्छा लगता है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है, तो आप टीचर बन सकते हो। उसके बाद नर्सिंग, हॉस्पिटल में आप नर्सिंग के तौर पर काम कर सकते हो, लोगों की देखभाल कर सकते हो, अगर आपकी जो सोशल इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन ये सब अच्छा है तो। तो यही था आज का वीडियो। आपको इसका PDF हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, इसे ज्वाइन कर सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद।